इस्राइल हमास युद्ध की वज़ा से पूरी दुनिया का शिपिंग कारोबार संकट में आ गया है। लाल सागर तक सीमित थे लेकिन आप वो बाबल मंदेप, एडन की खाड़ी और हिंद महासागर तक हमले कर रहा है। इसको लेकर हूती के प्रवक्ता ब्रिगेडियर जनरल याया साहरी का कहना है कि हमारी सेना ने विंग मिसाइलों से अमेरिका के मैडो इंधन टेंकर पर हमला किया है। और इसराइल के इलत बंदरगा और रिजॉर्ट इलाके पर भी विंग मिसाइल इदागी गई है। आपको बता दे कि अमेरिका के जिस मैडो ओयल टेंकर पर हूती ने हमला किया है। उस पर मार्शल आइलेंड का जंडा लगा था और ये जहाज सौधी अरब से LPG लेकर सिंगापुर जा रहा था। लेकिन लाल सागर में हूती ने इस पर हमला कर दिया। हाला कि इक्वेसिस के शिपिंग डेटाबेस से पता चलता है कि ये जहाज नेफ्टोमर शिपिंग एंड ट्रेडिंग कमपनी लिमिटेड के नाम पर था जो ग्रीस की है। हाला कि इस हमले को रलेकर नेफ्टोमर ने तुरंट कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है। आपको बता दे कि हूती को इरान से समर्थन मिलता है जिसके दम पर वो लाल सागर में माल वहाग जहाजों पर हमले कर रहा है। लाल सागर में हूती के हमले नवंबर 2023 से जारी है। हूती का कहना है कि गाजा के भीतर जब तक इसराइल युद्ध नहीं रोकता तब तक उसके हमले जारी रहेंगे। बड़ी बात ये है कि लाल सागर में माल वहाग जहाजों पर हमले से दुनिया का शिपिंग कारोबार पूरी तरहा से चर्मरा गया है। और शिपिंग कमपनियां डक्षिन अफरीका होते हुए अपने जहाजों को ले जा रही है जो बेहद ही खर्चीला और लंबा है। लेकिन उसने अभी तक अपने हमले रोके नहीं है। बलकि अब हूती यमन के भीतर उठ रही अपने विरोध की आवाजों को भी दबाने में लगा हुआ है। सबान्यूज अजन्सी के मुताबिक यमन के केंद्रिय प्रांत अलबायदा में हूती के एक हमले में 18 लोगों की जान चली गई है। बड़ी बात यह है कि यमन का आधे से ज्यादा इलाका हूती के कंट्रोल में है। यहां तक कि राजधानी सना और लाल सागर का प्रमुख बंदरगा होदेदा भी हूती के नियंतरण में है। और साल 2014 से ही शूती और अंतराष्टिय स्तर पर मानेत प्राप्त यमन की चुनी हुई सरकार में ग्रह युद्द चल रहा है। यमन की चुनी हुई सरकार को पश्चिमी देशो और सौदी अरब का समर्थन हासिल है। तो वही हूती को इरान का सपोर्ट मिला हुआ है झाल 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 झाल